हे एवरीवन, मैं अनु आज आपको law of attraction की एक सक्सेस स्टोरी सुनाने जा रही हूँ जो बहुत ही कमाल की है और इन्होंने जो जिस टेक्निक का यूज़ किया है वो तो सबसे कमाल का है। मैंने इस टेक्निक के बारे में कहीं पे भी नहीं पढ़ा था। जब मैंने पढ़ा तो मुझे सच में ये टेक्निक जो है इफ़ेक्टिव लगी। लाइक like, अगर आप इसको यूज़ करते हो तो सच में आपकी भी विश पूरी होगी। आप किसी भी विश के लिए इस टेक्निक को यूज़ कर सकते हो। और अगर आप अभी इस स्टोरी को सुन रहे हो तो एक बात समझ लो कि आप जो भी चाहते हो वो भी पूरा होगा, क्योंकि अगर ये मैनिफेस्ट कर सकती हैं तो आप भी अपनी लाइफ में जो भी चाहते हो वो सब कुछ मैनिफेस्ट कर सकते हो। तो चलिए इसी के साथ स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। ये स्टोरी दिल्ली के सुप्रिया की है और ये लिखती हैं कि मेरा, मेरे बॉयफ्रेंड के साथ ब्रेकअप हो गया था। हम दो साल से रिलेशनशिप में थे, बट किसी रीजन से हमारे बीच बहुत ज़्यादा फाइट हुई और लास्ट में हमने ब्रेकअप कर लिया। मैं उस ब्रेकअप से बिल्कुल टूट चुकी थी। मैं चाहती थी कि मेरा पार्टनर मेरे पास वापस आए, मुझे सॉरी बोले और मुझे ऐसा बोले कि वो मुझे अपनी लाइफ में वापस लाना चाहता है, मेरे बिना उसकी लाइफ अच्छी नहीं है। मैं ऐसा सोचती थी। मैं law of attraction के बारे में पहले से जानती थी, पर कभी मैंने उस पर उतना ध्यान नहीं दिया। फिर एक दिन मैंने इसके ऊपर एक लिखी नोट पढ़ी। उसमें ये बताया गया था कि मैं जिस चीज़ को फील कर सकती हूँ, उसे पा भी सकती हूँ। इस लाइन ने मुझे हिट किया। मैं इस लाइन पर सोचने लगी कि मैं जिस चीज़ को भी फील करूँगी, वो मेरी होगी, मैं उसे पा सकती हूँ। तो मैंने इस चीज़ को फील करना स्टार्ट किया कि मेरे बॉयफ्रेंड ने मुझे आकर सॉरी बोला और कहा कि वो चाहता है कि मैं उसकी लाइफ में वापस आ जाऊँ, पर कोई असर नहीं हो रहा था। मैं उस रियलिटी को अवॉइड ही नहीं कर पा रही थी कि मेरे बॉयफ्रेंड से मेरा ब्रेकअप हो गया है। मेरे माइंड में बार बार यही ख्याल आता कि मेरे बॉयफ्रेंड से मेरा ब्रेकअप हो चुका है और मैं उसको अपने पास वापस फील नहीं कर पाती थी, चाहे मैं कितनी भी कोशिश करूँ। तो मैंने एक एफर्मेशन बोलना स्टार्ट किया कि मैं उस रियलिटी को फील कर सकती हूँ जहाँ मेरे बॉयफ्रेंड ने खुद सामने से आकर मुझे सॉरी बोला और कहा कि मेरे बिना उसकी लाइफ अधूरी है, वो मुझे अपनी लाइफ में वापस आना चाहता है। मैं इसी एफर्मेशन को बार बार बोलती थी और मैंने इस एफर्मेशन को इतना रिपीट किया कि मैं इसे फील करने लगी। मैं इस चीज़ को फील करने लगी कि वो सच में मुझे आकर सॉरी बोलेगा और कहेगा कि मैं उसकी लाइफ में वापस आ जाऊँ। मैं खुद से लगातार छः दिनों तक इस बात को बोलती रही, दोहराती रही और छः दिनों के बाद मिरेकल हुआ। मेरे पार्टनर ने खुद सामने से मुझे टेक्स्ट किया, हेलो।
सॉरी। जब मैंने उसके मैसेज को देखा तो मैं इमोशनल हो गई, मैं रोने लगी कि law of attraction ने बहुत जल्दी मेरे लिए वर्क किया था क्योंकि मैं उसे फील कर पाई थी। उसके कुछ देर बाद जब मैंने उसे रिप्लाई नहीं किया तो उसका कॉल आया और कॉल पर उसने वो सारी बातें मुझसे कही जो मैं सुनना चाहती थी। मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि मेरी विश इतनी जल्दी पूरी हुई, मेरा रिलेशनशिप वापस से अच्छा हो गया। Thank you, thank you, thank you universe, thank you the secret team इतनी अच्छी नॉलेज शेयर करने के लिए। और जिसने भी वो नोट, वो पोस्ट लिखी थी, उसका मैं तहे दिल से आभार व्यक्त करती हूँ। और आप जो भी मेरी स्टोरी पढ़ रहे हैं उन सभी की विश पूरी हो। Thank you, thank you, thank you. वाह, सच में कमाल की स्टोरी थी। इन्होंने कितना प्यारा वे ढूंढा किसी चीज़ को फील करने का। आप भी चाहो तो इस वे को यूज़ करो, क्योंकि जैसे ही आप फील कर पाओगे वो चीज़ आपको मिलेगी, और जब आप फील कर लेते हो तो वो चीज़ आपको मिलने में बिल्कुल टाइम नहीं लगती है, ईजिली मिल जाती है। इसीलिए किस तरीके से फीलिंग को बढ़ा पाएँ, उस प्लेस पे पहुंच पाएँ जहां हम फील करें कि वो चीज़ मेरी है, उस पर आप ध्यान दो। टेक्निक यूज़ करते हो तो ध्यान दो कि क्या आप इस चीज़ को फील कर पा रहे हो। तो बस ये स्टोरी यहीं तक रखते हैं। हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हो तो मुझे मेल करो या Instagram पे मैसेज करो। और आप भी अपनी success story मेरे साथ शेयर करना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, Instagram पे सेंड कर सकते हो या मेल के थ्रू भी बता सकते हो। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. God bless you all.